Good morning students, स्वागत है आपका आपके चैनल Soul of Science में तो आज का हमारा टॉपिक है Concept of Entropy तो आज के इस वीडियो में हम Entropy को कई प्रकार से समझने की कोशिश करेंगे तो हम सबसे पहले Entropy को एक Energy के तोर पर समझते हैं देखिए Entropy जो है किसी सिस्टम की वह Energy है जिसे Work में Convert नहीं किया जा सकता यानि कि वह Unuseful या Unavailable Energy है तो चलिए इसे अब किसी एटम के Randomness के तोर पर समझते हैं अगर हम कहें Randomness of the Molecule और Atom इस कॉल Entropy तो ये भी गलत नहीं होगा क्योंकि देखिए हम जानते हैं कि किसी भी मेटर के अंदर Molecule जो है वो लगतार Motion में हैं वो लगतार Motion कर रहे हैं चाहे वो Solid हो, Liquid हो, Gas हो तो वो तो Energy है उनमें बट हम उसे Work तो नहीं कर सकते हैं तो चलिए इसे और असान तरीके से समझते हैं हम जानते हैं कि किसी Solid के अंदर जो Atom होता है वो बहुत ही Slow Move करता है और किसी Liquid के अंदर जो Atom और Molecule से हैं वो बहुत तेजी से Motion करते हैं और Gas में वो Random Motion बहुत ही Fast होता है तो हम कह सकते हैं कि Solid जो है उसकी Entropy कम है Gas जो है उसकी Entropy ज़्यादा है और liquid की entropy medium है अगर हम इसे physics के proper definition के तौर पर लिखे तो हम इसे लिखते है entropy is that thermodynamic property which remains constant during adiabatic change जानी adiabatic change में किसी भी system की entropy जो है वो constant होती है, change नहीं होती है और entropy को हम जो है उसे S से denote करते हैं और एक जानने की बात यहा है कि हम proper entropy को calculate नहीं कर सकते हम change in entropy को calculate करते हैं जैसे del S से denote करते हैं और del S जो होता है, वो equal होता है S1 minus S2 के जहाँ S2 minus S1 final entropy minus initial entropy है और change in entropy का जो formula होता है वो होता है DQ upon T T जहाँ absolute temperature है और DQ जो है वो heat है change in heat तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को like करें and share करें और अगर आपको इस topic को से related कोई भी problem हो तो comment box में comment करें मैं उसका जवाब जल से जल देने की कोशिश करूँगा झाल